हेलो दोस्तों, आज हो गया 30 September 2018 और हम लोग 30 September के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे इस वीडियो में discuss करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरे लास्ट तक पूरे ध्यान से देखिए और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको PDF का लिंक दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि सारी PDF आप वहाँ से एक साथ डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन रखिएगा ताकि हमारे द्वारा डाली गई डेली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न जा, जानेंगे हम लोग जो कल के मैंने क्यूज के पे पूछा था उसके राइट आंसर का। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चन इस प्रकार था कि डब्ल्यू एच ओ ने 2 मई 2018 को विश्व की सर्वाधिक प्रदूषित शहरों की सूची भारत के किस शहर को विश्व का सर्वाधिक प्रदूषित शहर बताया था? यानी कि जो डब्ल्यू एच ओ ने जो सर्वाधिक प्रदूषित शहरों की सूची बनाई थी उसमें भारत के किस शहर को सर्वाधिक प्रदूषित शहर बताया गया है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि कानपुर को सबसे प्रदूषित शहर को बताया गया है। ठीक है, तो ये थी कल के क्विज की राइट आंसर। तो आज बात कर लेते हैं जितने भी क्वेश्चंस बनी हैं हम लोग वो देख लेते हैं। देखिए सबसे पहला प्रश्न आपके सामने इस प्रकार है कि भारत के किस राज्य में पहले मकई महोत्सव की शुरुआत की गई है। ठीक है, यहाँ ध्यान रखना कि मकई महोत्सव की शुरुआत की गई है किस राज्य में, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि मध्य प्रदेश राज्य में मकई उत्सव को महोत्सव को स्टार्ट किया गया। ठीक है, एमपी भारत के सबसे बड़े मकई उत्पादकों में से एक है। हम लोग को पता है कि जो मकई होता है वो भारत जो मध्य प्रदेश है वो सबसे ज़्यादा एमपी में मक्के का उत्पादन किया जाता है। एमपी का जो जिला छिंदवाड़ा जो है, छिंदवाड़ा छिंदवाड़ा जिला में सबसे अधिक मक्का उत्पादन किया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं एमपी की, तो आप स्क्रीन पे देखिए बीच में जो रेड कलर का दिख रहा है वो एमपी है। ठीक है, तो एमपी के जो राज्यपाल हैं वो कौन है, तो आनंदीबेन पटेल है। और यहाँ के मुख्यमंत्री की बात करें तो शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री है। ठीक है, और सबसे बड़ा जो यहाँ का शहर है वो इंदौर है, यानी कि जो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर कौन सा है तो इंदौर हो जाता है। और एमपी की राजधानी तो आपको पता ही होगा भोपाल। विधानसभा में कुल सीटों की संख्या जो कि 231 इसको मिली है, और वहीं पर राज्यसभा में सीटों की संख्या 11 और लोकसभा में कुल सीटों की संख्या 29। और ये है इस प्रकार राज्य एमपी राज्य के सीटों का विवरण। तो I hope कि पहला क्वेश्चन आपने अच्छे से क्लियर कर लिया होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए दूसरा नंबर प्रश्न आपका इस प्रकार है, सर्जिकल स्ट्राइक। ठीक है, सर्जिकल स्ट्राइक के नाम तो हम सुना ही होगा। दो वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में 28 September 2018 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? ठीक है, यानी कि सर्जिकल स्ट्राइक का तो दो साल पूरा हो गया, तो इसका इसके दो वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में कौन से पर्व को मनाया जा रहा है? तो इसका देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि पराक्रम पर्व जो है कि सॉरी सर्जिकल स्ट्राइक के दो वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में मनाया जा रहा है। और ये जो है राजस्थान में मनाया जा रहा है। ठीक है, राजस्थान में वैसे तो ये इस अवसर पर कुल इक्यावन शहरों में इस पराक्रम पर्व को मनाया जा रहा है, लेकिन ओरिजिनली जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, इन्होंने जोधपुर में इस पराक्रम पर्व का उद्घाटन किया है, ठीक है। और इस अवसर पर पीएम मोदी जो जोधपुर में ये भी कहे हैं कि राष्ट्र अपनी सैन्य शक्ति पर गर्व करता है, इन्होंने वहीं पे इस भाषण में दौरान कहा, ठीक है। सर्जिकल स्ट्राइक जो था वो 29 September 2016 को हुआ था, आपको पता होगा, ठीक है। सर्जिकल जो स्ट्राइक था वो 29 September 2016 को हुआ था और इसी के उपलक्ष्य में जो कि दो वर्ष पूरे होने के बाद पराक्रम पर्व को मनाया जा रहा है, जो कि बहुत बहुत ही अच्छी प्रश्न है, आपको अच्छे से नोटिस कर लेना है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न हमारा इस प्रकार है कि आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप में भारतीय टीम की कैप्टन हरमनप्रीत कौर को बनाया गया है, तो यह प्रतियोगिता किस देश में खेला जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब कि आईसीसी जो महिला टी ट्वेंटी विश्व कप होगा उसमें भारतीय टीम के कैप्टन तो कैप्टन हरमनप्रीत कौर को बना दिया गया है, लेकिन ये जो मैच होगा वो कहाँ पर होगा, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, वेस्ट इंडीज़ में ये मैच खेला जाएगा, ठीक है, क्लियर है। और बात करते हैं कि इसमें जो स्मृति मंधाना है, यानी कि स्मृति मंधाना को उप कप्तान के रूप में चुना गया। ये तो मेन मेन कैप्टन हो गई हरमनप्रीत कौर, लेकिन स्मृति मंधाना जो होंगी इसमें उप कैप्टन होंगी। और ये छठवें आईसीसी महिला जो टी ट्वेंटी विश्व कप होगा वो 9 से 24 नवंबर के बीच वेस्ट इंडीज़ में खेला जाएगा। तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि हरमनप्रीत कौर स्क्रीन पे आपके कौन है, ठीक है। तो लेफ्ट साइड में आप देख लीजिए कि हरमनप्रीत कौर आपको दिखाई दे रही हैं और उसके बाद आप देख लीजिए कि हाँ, स्मृति मंधाना कौन है। स्मृति मंधाना भी आपके स्क्रीन पे अब आ गई होंगी, ठीक है। तो आई होप कि आपको अच्छे से ये थर्ड प्रश्न क्लियर हो गया होगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न हमारा इस प्रकार बनता है कि भारत में किसानों के जीवन स्तर को बेहतर बनाने के लिए कौन सी ई कॉमर्स कंपनी ने 180 करोड़ रुपए का निवेश करने का फैसला किया है, ठीक है। यानी कि किसानों के जीवन स्तर को बेहतर बनाने के लिए किस ई कॉमर्स कंपनी ने 180 करोड़ रुपए का निवेश करने का फैसला लिया है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी वालमार्ट। वालमार्ट के बारे में आपने अच्छे से सुना होगा। जी हाँ दोस्तों, वालमार्ट जो है कि किसानों के स्तर, जीवन स्तर को सुधारने के लिए 180 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। और इसकी जानकारी किसने दी, तो इसकी जानकारी वालमार्ट के जो सीईओ हैं जुडिस मैकेना, ठीक है, मैकेना, जुडिस मैकेना ने दी थी, ठीक है। बात करते हैं वालमार्ट, तो वालमार्ट के स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुई थी। और ये भी पूछा जाता है कि इसके संस्थापक कौन थे, तो सैम वाल्टन इसके संस्थापक थे, ठीक है। तो चौथा प्रश्न में क्लियर हो गया। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। इस प्रकार है कि प्रत्येक वर्ष जो कि 28 सितंबर को, ठीक है, प्रत्येक वर्ष 28 सितंबर को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि विश्व रेबीज दिवस के रूप में मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 28 सितंबर को, ठीक है। 2018 का विषय क्या है, यानी कि 2018 की थीम क्या है, तो रेबीज संदेश साझा कीजिए, इसका इस वर्ष का थीम है, ठीक है।
इसमें जुड़े और भी कुछ बनते हैं कि रेबीज जो दिवस है वो किस लिए मनाया जाता है, तो लुइस पास्चर जो थे उनके पुण्यतिथि की को चिन्हित करने के लिए, यानी पुण्यतिथि के रूप में याद करने के लिए रेबीज दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि लुइस पास्चर ने सर्वप्रथम रेबीज का टीका को विकसित किया था, जिसकी वजह से इनकी याद में पुण्यतिथि पर ही रेबीज दिवस के रूप में मनाया जाता है 28 September को प्रतिवर्ष। ठीक है, तो आई होप कि अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए छठा नंबर प्रश्न आपका इस प्रकार बनता है कि टी एच आई, ठीक है, टी एच आई साप्ताहिक पत्रिका ने हाल ही में दुनिया के सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय की रैंकिंग सूची जारी की है, जिसमें भारत के आई I S C Bangalore को कौन सा स्थान मिला है? भारत में मतलब कि I S I I S C को बेंगलोर को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत में ये पहला स्थान इसको मिला है, यानी कि जो बेंगलोर का बेंगलोर का भारतीय हाँ बेंगलोर का भारतीय विज्ञान संस्थान जो है, जिसको हम लोग आई I S C कहते हैं, तो उसको पहला स्थान दिया गया है। और बात करते हैं T H I, T H I है क्या? तो टी एच I जो है आपका टाइम्स हायर एजुकेशन, ठीक है, टाइम्स हायर एजुकेशन ने ये सूची जारी किया है और जिसमें भारतीय विज्ञान संस्था आई I S C को पहला स्थान मिला है। अगर वहीं बात करें कि सर्वश्रेष्ठ विद्यालयों की सूची में, तो सर्वश्रेष्ठ विद्यालयों की सूची में ब्रिटेन की जो प्रसिद्ध ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है उसको पहला स्थान दिया गया। तो जो कि ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आप इसको अच्छे से एकदम नोटिस कर लीजिए, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न हमारा इस प्रकार है कि किस खिलाड़ी ने हाल ही में 8.20 मीटर की छलांग लगाकर लंबी कूद में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है, यानी कि 8.2 मीटर लंबी छलांग लगाकर लंबी कूद में, ठीक है, लॉन्ग जंप में इन्होंने राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि मुरली श्री शंकर ने इन्हों इस, ये प्र, इस प्रकार का रिकॉर्ड बनाया है। और ये कब बनाया? तो आठ अंठावनवीं जो राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो चल रही थी उसी में इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया। तो ये रिकॉर्ड किसका तोड़ा गया, यानी कि जो 8.2 मीटर जो है इससे पहले जो रिकॉर्ड था उन किसका था? तो अंकित शर्मा जो थे, जिन्होंने 2016 में 8.19 ये इतना मीटर का इन्होंने रिकॉर्ड रखा था, लेकिन जो मुरली श्री शंकर ने इन्होंने इनका रिकॉर्ड 8.20 बनाकर इनका रिकॉर्ड तोड़ दिया अंकित शर्मा का, ठीक है। तो आई होप कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए आठवां नंबर प्रश्न हमारा इस प्रकार बनता है कि नीति आयोग और संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में यूनाइटेड नेशन सस्टेनेबल फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर किया है। नीति आयोग के सीईओ कौन है? ये बहुत बार पूछा गया है, तो आप इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा, हर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कभी-कभी। तो नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो नीति आयोग के जो सीईओ हैं वो है ऑप्शन डी, यानी कि अमिताभ कांत जो है नीति आयोग के सीईओ हैं। तो अब बात करते हैं नीति, नीति आयोग के बारे में हम लोग को जानना बेहद ही ज़रूरी है, ठीक है। तो नीति आयोग जो है वो आपका योजना आयोग के जगह पर ही बनाया गया था। 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया, ठीक है। तो योजना आयोग के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो योजना आयोग की जो स्थापना हुई थी वो 15 मार्च 1950 ईस्वी को की गई थी।
और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है। यानी कि वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नरेंद्र मोदी है। और उपाध्यक्ष की बात करें तो इसके उपाध्यक्ष कौन है? तो राजीव कुमार इसके उपाध्यक्ष हैं। अब बात करते हैं नीति, यानी कि एन आई टी आई, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो national institutional and transforming of India इसका फुल फॉर्म होता है, जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप अच्छे से इसको नोटिस कर लीजिए, ठीक है। तो हमने यहाँ पर सब चीज़ जान लिया, सीईओ के बारे में, अध्यक्ष के बारे में और उपाध्यक्ष के बारे में, सब चीज़ हमने क्लियर कर लिया, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए नौवां नंबर प्रश्न आज का इस प्रकार है कि एशियाई योग संघ द्वारा आयोजित आठवां एशियाई योग खेल चैंपियनशिप कहाँ आरंभ हुआ है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि तिरुवनंतपुरम में ये आयोजन किया गया है, ठीक है। कौन सा? तो एशियाई योग संघ द्वारा ये आयोजन किया गया है, जो कि आठवां एशियाई योग खेल चैंपियनशिप होगा, जो कि तिरुवनंतपुरम में आयोजन किया गया। तिरुवनंतपुरम केरल की राजधानी है, हम लोगों ने कल भी discuss किया था, ठीक है। और यहाँ के जो राज्यपाल है कौन है? पी सत्यशिवम यहाँ के राज्यपाल है। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री की बात करें तो कौन है? पिनरई विजयन यहाँ के <clears throat> मुख्यमंत्री हैं, ठीक है, क्लियर है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए आज का लास्ट और सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न आपका ये बनता है कि <clears throat> सॉरी विश्व हृदय दिवस, ठीक है, विश्व हृदय दिवस प्रत्येक वर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व हृदय दिवस आपका प्रत्येक वर्ष 29 मई को, सॉरी 29 September को मनाया जाता है, जो कि बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कीजिए। चलते चलते आपके लिए मैं हम एक क्यूज का प्रश्न लेकर आए हैं, तो चलिए देख लेते हैं आज के लिए आपके लिए क्यूज का प्रश्न क्या है। देखिए क्यूज का प्रश्न आज का इस प्रकार है कि भारत सरकार ने हाल ही में विदेशी छात्रों को भारत में पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करने हेतु किस कार्यक्रम की शुरुआत की है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारत सरकार ने एक योजना को भी शुरुआत किया था जो कि विदेशी छात्रों को भारत में पढ़ने के लिए पैसा प्रोत्साहित करने हेतु। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन आपके सामने है और इसको राइट आंसर आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। तो मिलते हैं इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning. जय हिंद।